नमस्कार एवन उत्रप्रदेश में आपका स्वागत है मैं हूँ सारव शर्मा आए नजर डालते हैं इस वक्त की सुर्खियों पर साहरानपुर दोरे पर मुखेमंत्री योगी आदितिनाथ पुरिस लाइन में की जनपरतिनीजियों के साथ बैठा कर शाकंभरी देवी विश्विद्याले और स्मार्ट सिटी के निर्मार कालियों का किया निरिक्ष्ण यूपी की ब्रियोक्रेसी में फिर फिर बदल चार आईएस और छे पीसी एस अफसरों के तवाद ले राके सिंगल लखनाओ में बने एडियाएम ट्रांस गौत्मिल्ट आयोध्या के कैंट शेत्र में दर्दनाक हाथसा निर्माना धीन मकान की ढही शट्रिंग हाथसे में एक मजदूर की मौत दो घायल कोशामडी में महिला पर ऐसे डटेक करने वालों पर कारवाई बदमाशों की पुलिस और एसोजी से हुई मुढ़ेड जवाबी कारवाई में दो बदमाश घायल मास्टर माइंड की तलास जारी वारा नसी में फिर तेजी से बढ़ रहा गंगा नदी का जल इसतर नौका संचालन पर लगी रोक चौरियां सी घाटों का आपसी संपर्ख तूटा अब आपको सीधे लिए चलते हैं दिल्ली AICC मुख्याले पर जहां पर इस समय कॉंग्रेस की प्रेस वारता आयोज़त की जारी है कोवीद का नियम सबको लागू था लेकिन कोवीद चलती समय सरकार बनाने में अलग अलग राजियों में तोड़ने में सरकार लोगों को जान बचाने के जगा पर सरकार बनाने और बचाने सब में लगे वे था और बाहवाई ही ले रहे था कि हमने इतने राजियों में सरकार बनाए था संकल्प लिया था कि हम कॉंग्रेस मुक्त भारत बनाए और इस होड में एक गेम प्लान की तरह लग गए जो आज अजादी को या त्रिरंगा को सम्मान करने वाली बात बोलते हैं वो अजादी का संघर्ज का मुल्य को हैं समझे नहीं समझे होते तो कॉंग्रेस को भी समझे होते डेमक्रिशी में हमारी बुराई को या गलत काम को उजागर करने का अधिकार हर विपक का है उसको नहीं करके आप फिजिकल अस्तित्व मिटाने में अपना सारा ताकत और सारा सरकार की संस्थां को कमजोर कर दिया यकिन ऐसे में बिहार एक संदेश द्यादेश को लोग तंतर को बचाने के लिए ऐसी समय में बिहार में सोसलिस्ट, डेमोक्रिटिक, सेंट्रिस्ट फोर्सेश, लेफ्ट फोर्सेश एक बहुत बड़ा व्यापक बिचार का सम्हा जो फासिस्ट वादी ताकत जो कम्नल फोर्सेश जो ताकत है उसके विपरित सारे फोर्सेस बिहार में एक हो गए और लोग तंतर के सम्मान में डेमोक्रेसी के सम्मान में सम्धान के सुरक्ठा के सम्मान में वेक्ति, शम्ह很好, संस्थान, संगठनों की, दलों की आजादी के उदेश्य में एक दिसाय निर्देश दिये एक महागडवंदन हुआ और जिसमें बिहार में बीजेपी की सरकार को बीजेपी पाटी को उस सरकार से बाहर कर दिया गया इससे बड़ा सीख इससे बड़ा लेशन भारती है जनता पाटी के लिए और दूसरा कुछ नहीं हो सकता है ये देश एक आजाद मुल्क है और इस बिशम संकट में परिश्थिती में देश का जहां आर्थिक सामाजिक और कई पहलूँ पर के वो लेखी है कि पैसा बनाने का होड में आपने जीडिपी को जिस लेवल पे ले गए है मैं उसको जिकर नहीं करूँगा किशानों का जमीन देश के 80% से ज़्यादा लोग किशी पर निर्भर्सिल है तीन काला कानून लाया साल देड़ साल लोग आंदुलन किये लाखो लोग उसका मजाक उड़ाके फिर आपने फिर से उसको लागू करने का प्रयास कर रहे हैं दूसरी तरफ आदिवासी एक महिला को सम्मारित महिला को आपने प्रेशिरेंट अफ इंडिया पद में बिठाया और जंगल का जो आनू लाया आपने जंगल की जाए सारे जो संपदा है उस पर नियंतरन करके खनिश संपदा को खनन करके आप पुझी पतियों को मदद करने का काम के आपने बेरोजगारों को निहत्ता किया उस पर कनिहाजी बोलेंगे आपने देश को खोकला कर दिया और सबसे ज़्यादा बोलने का अधिकार छिन लिया बोलने का अधिकार आज मीडिया के पास भी नहीं है मीडिया भी खुल के उनके बारे में चर्चा नहीं कर सकता है मीडिया में कोई भी व्यक्ति कोई भी इंडिविज्वल चर्चा नहीं कर सकूए। ऐसे में बिहार एक दिशा दिया है और ये सक्त कदम है लोक तंत्र को बचाने वाले या संविधान को सम्मान करने वाले राजनेताओं का दल। उतरप्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आधितिनाथ सहरनपूर दौरे पर है जहां सीम योगी ने पुलिस लाइन में जनप्रतिनिद्यों और भाचपा के संगठन पताधिकारियों के साथ बैठक की वहीं इसके बाद सीम योगी ने शाखंबरी देवी विश्विध्याले और स्मार्ट सिटी के निर्मान कारियों का निरिक्षन किया इधर सीम योगी के दोरे को लेकर पुलिस प्रशासन अलर्ट मोड पर नज़र आया उत्तर प्रदेश सरकार ने वुद्वार को चार आईएस और छे पीसी ऐसे अफसरों के तबादले किये हैं प्रताबगर जिले में तैनात मुखे राजस अधिकारी राकेश सिंग को एडियम ट्रांस गौमती लखनाओ में तैनात किया गया है वहीं लखनाओ में तैनात विपिन कुमार मिश्रा को अपर जिला अधिकारी प्रशासन की जिम्मेदारी दी गई है इसके अलावा हिमान्शु कुमार गुपता को अपर जिला अधिकारी वित्व और राज्यव से लखनाव बनाया गया है आमजन की समस्याओं का जल्द समाधान हो इसके लिए मुख्यमंत्री योगी आधितनाथ ने ब्लॉक दिवस आयुजित करने का निर्देश दिया है इसी क्रम में बस्ति के विक्रम जोत ब्लॉक बीडियो अनिल कुमार यादव की अध्यक्ष्टा में ब्लॉक दिवस का आयुजिन किया गया जहां बीडियो ने लोगों की समस्याओं को सुनकर उनके निस्तारन हेतों सम्मनित अधिकारियों को निर्देश दिये आपको बता दें कि राज्य में प्रतेक महा के प्रथम एवं तृतिय बुदुवार को ब्लॉक दिवस आयुजित करने के निर्देश दिये गए हैं जहां प्रतेक महा के प्रत्थम और तृतिय दिवस का इवजिन किया जाना है इसकर हमने आए उस्कम ब्लाट दिवस है इसमें सभी सहाई की तासओड़िकारी और सभी हमारे सची पस्चित है और जैसे जैसे समझ सहा है आ रही है सुगायते आ रही है इसकी जायतों बहुत समंदी सब्सक्री परवर्ड करके उसका वरी दिवस्चारा सब्सक्राइब का प्यास की ताना केंट शेत्र के मुम्ताज नगर इलाके में एक निर्माना धीन मकान पर लिंटर डालने के लिए लगाई गई शट्रिंग ढह गई हादसे के समय मौके पर पचास से ज्यादा मजदूर काम कर रहे थे वहीं शेट्रिंग गिरने से कांदेशा होते ही मजदूर वहां से भाग खड़े हुए जबकि तीन मजदूर उसमें फस गए सूचना पर पहुंची पुलिस ने अग्रिशमन ने राहत कारे प्रारम किया बाद में जेसीबी की साहता से मलबे को हटा कर उसमें फसे तीनों मजदूरों को निकाला गया तब तक के इन में से एक मजदूर की मौत हो चुकी थी जबकि दोग खायल हो गए थे मामले की गंबीरता को देखते हुए ठेकेदार की लापरवा ही सामने आ रही है खबर गाजीपुर से है जहां खानपुर थानक शित्र के उचाओरी इलाके में पुलिस और बदमाशों के बीच मुटभेड हुई इस दौरान बदमाशों के फाइरिंग के जवाब में पुलिस की और से चलाई गई गोली से 25,000 का इनामी बदमाश खायल हो गया ऐसे में पुलिस ने घायल बदमाश और उसके साथ ही को गिरफतार कर लिया है दोनों बदमाश लूट की कई वारदातों में शामिल है अपराद और अपराद नियंतरन को दृश्टिकत रखते हुए लकातार चेकिंग के आदेश दिये गया है दिनों पहले कुछ लूट की घटनाएं छेत्र में हुई थी खासकर खानपुर छेत्र में सादात और गहमर छेत्र में और उसी के दृश्टिकत रखते हुए लकातार चेकिंग के आदेश दिये गया थे आज मुद्विर दोरा एक सूचना प्राप्त हुई थी कि एक मुल्जिंग जिसका नाम सूरज है जो कि गहमर में हुई एक बैंक मित्र के नसात रूट में शामिल था वो और उसका एक साथी यहां से नगजा रहे थे तो इनको पुलिस ने रोकने की जो है वो बैरिकेडिंग डाल के कोशिश की थी पुलिस के ओपर इन लोगों ने जो है वो फाइरिंग डान किया जवाबी कारवाई में सोजी टीम खानपूर पुलीस इनके द्वारा जवाबी कारवाई में उसके पैर पे जो है वो गोली लगी है उसका प्राथ्यमी गुप्चार के लिए जिलास पताल भिजा गया है यह प्चीस हजार का इनामिया अपराधी भी है इसका नाम नसूरज और गोलो और कृष्न कमार है कुछ मुकद में इसके ओपर पंजिकरित है बिहार में और गाजीपूर में और कुछ अन्य जनपदों में अंतराजिय गैंग का यह मेंबर है दो मुल्जिम इसमें किरफतार कोशामी के चरवाथानक शेत्र में कुछ दिन पहले महिला बैंक मेनेजर पर एसिड अटेक करने वाले दो आरोपियों के साथ एसोजी और पुलिस टीम की मुटभेड हो गई इस दोरान बदमाशों ने एसोजी प्रभारी सिधार सिंग पर फाइरिंग कर जानलेवा हमला कि करनिमत ये रही कि बुलेट प्रूफ जैकेट की बदौलत एसोजी प्रभारी सिधार सिंग बाल बाल बच गई वहीं मुटबेड में गोली लगने से दोनों अपराधी घायल हो गए हैं ऐसे में दोनों को घायल अवस्था में जिला अस्पताल में भरती कराया गया है वहीं थाना चर्वा छेते में सेयद सरावा चेते में एक बैंक मैनेजर एक महिला है उनके उपर ऐसे डटेक की गटना हुई थी इसी पर लगातार इसमें तीमों को घटन किया गया थी और टीम है तब से लगातार इसने पर काम कर गया थी रात्री में एक सूचना मिली थी कि जो जिलोगों के दौरा एसीड अटेक किया गया था उनकी गाड़ी लोकेट कहीं पर हुई थी इसी की सूचना पर हमारी थाना चरवा की टीम और जो पहले से गठी थी इन तीमों के द्वारा इसमें उनकी घेरबंदी की गए जिसमें दो लोग ट्रैस हुए लेकिन उनको कि रोकने का प्रियास किया गया तो उनके दौरा एक साइड और भाग गए बोलो मैं रूट से उसके बाद में काफी आगे जाके इनको फिर रोकने का प्रियास किया गया लेकिन उनके दौरा पुलिस पे जो फायर किया गया इसमें दो लोग है जो अरेस्ट हो हैं उनको पहर में गोली को लगिए लगिए उपी के जालौन में लाइसेंसी बंदूग से गोली चलने पर संदिक परिसितियों में यूवक की मौत हो गई उरई कोतवाली के नया पाठकपुरा में गोली चलने की वारदास से हडकम मच गया वहीं एसपी रवी कुमार और फॉरेंसिक टीम ने मोका मोयना किया फिलहाल पुलिस हत्या का आत्महत्या की जाच कर रही है कास गंज में पिछले दिनों संदिक परिसितियों में हुई किशोरी की मौत के मामले में पटियाली तहसिल प्रशासन की देखरेक में शव को जमीन से निकलवा कर पोस्ट मार्टम के लिए भेजा गया गटना सिकंदर पुर वैशे थाना क्षितर के पीतम नगर हडोरा की है जहां 14 अगस्त को किशोरों की संदिक परिसितियों में मौत हो गई इस दौरान परिजनों ने गंगा किनारे शव को दफना दिया वहीं अब जिला अधिकारी हर्शिता माथूर के निर्देश पर पट्याली के नायाब तैसिलदार अर्विंद गौतम और पुलिस की देखरेक में 16 वर्षिये जुमकी का शवज जमीन से बाहर निकाल कर फिलहाल मामले की जान जारी है जी बजय इस तरह ऐसा है यह उसने अपने आप साट की साट के बाद हम ग्रामीड लोगों ने सबने सला रहा लेकर उसे हमने दफनाया पड़े में और उसके बाद में हमारे साथ दो तीन सो आदमी थे देखे ताना सिकंदरपूर वाइकशक्षेत्र में ग्राम पीतमनगर हरोडा में मृतिका जुमकी सोला वर्ष की है पुत्री सुरेश यादो इनके परिवार के कहने के मुताबिक साड़े चे बजे मृतिका जो है अपने साड़ी से फंदा गले डालकर आत्मा अच्या कर ली है लेकिन इन्होंने ना पॉलिस को इनफर्म किया ना किसी को इनफर्म किया अपने परिजन को बुलाकर गंगा नदी के किनारे शव को दफना दिया उसके बाद करीब राज को बारा वजे हमें 112 पर इन्फर्मेशन मिली कि उनके फिता ने इस मृतिका को मरा है और उसी के आदार पर हम लोग गहते और पूरी वैदानिक कारवाई करते हुए मेंश्ट्रेट की उपस्तिती में शव को जमेन से निकल वाकर पोस्ट मार्टन के हेतु बेजा गया है बाकी जो भी सामने आएंगे जो भी तत्य सामने आएंगे आपको विजिश कराएंगे हर्दोई के बेनी गंज कोतवालिक शेत्र के कुईया गाउं में एक पही परिवार के चार लोग अचानक बेहुश हो गए सभी लोगों को आनन फानन में जिलास्पताल में भरती कराया गया जहां सभी का इलाज जारी है पूरा मामला फूट पॉइजनिंग का बताया जा रहा है फिलाल चारों लोगों की हालत में सुधार है चार पेशेंट हमापस सुभे आये थे 11 बजे जो इसी फूट पॉइजनिंग का सिकार बताया रहे थे इसमें चार है अनुराग सनाव मदनपाल पुच्चा सिंग डाटराफ मदनपाल सिंग राम कली वाइप आफ नरेंदर पाल सिंग और मुनेंदर सिंग सनाव नरेंदर पाल सिंग इनमें सभी की हालत ठीक है और अपने अब भरती करके इनका इलाज किया जारा यूपी के मिर्जापूर में ललही छट का पर्व हर्शुलास के साथ मनाया गया भादरपद्र करश्न पक्षकी शष्टमी को भगवान श्रीकरश्न के बड़े भाई बलराम के जन्मोच्व के रूप में मनाया जाता है हल श्रीकरश्टी को ही पूर्वानचल में ललही छट के नाम से जाना जाता है वही माताय संतान की सुख सम्रद्धी और उसके स्वास्त के लिए वरत रखती है इसी को लेकर महिलाओं ने विदी विधान से पूजा अर्चना की यूपी के कास गंज में आज़ादी के अमरत महुस्व के तहट पुलिस अधिक्षक बीबी जी टी एस मूर्ती के नित्रत में पुलिस और पी एसी के जवानों ने तिरंगा मार्श निकाला ये तिरंगा मार्श गाजे बाजे के साथ निकाला गया इस दोरान देश भक्ती और जंडा गीत का गायन किया गया जिसमें जन्मानस में राश्ट भक्ती की भावना जाग्रत हुई तिरंगा यात्रा में शेत्र अधिकारी नगर दीपकुमार पंत समेत अनेक लोग मौजूद रहे आजादी के अमरत महुत्सव के तहट यूपी के आगरा शेहर की महिला पुलिस कर्मियों की और से मेराथन दौड का आयोजन किया गया इस मेराथन दौड में 125 महिला पुलिस कर्मी महिला निरिक्षक और महिला आरक्षियों ने बर्चड कर हिस्सा लिया इस दौड में सर्वशेश प्रदर्शन करने वाली महिला पुलिस कर्मियों को एस पी हरी परवत सतिनारायन गुपता सी ओ छत्ता सुकन्या शर्मा प्रभारी निरिक्षक महिला थाना रंजना सचान ने सम्मानित किया साथ ही महिला पुलिस कर्मियों को फल वित्रित किये गए पुलिस जो है दिना ग्यारा आट बाइस से लगातार आज़ादी का अमरित महुत्साव मना रही है इसी करम के दौरान आज यहां पुलिस लाइन आगरा में महिला पुलिस कर्मियों द्वारा एक मैराथन दोड का आयोजन किया गया जिसमें लगबग 135 पुलिस कर्मियों न जो पुलिस कर्मी है जोर में जीतने वाले उनको पुरिश्क्रित किया गया है बाकी सब को जो है वो फल वित्रित किया गया है और आगरा पुलिस लगातार आज़ादी कामरित महुत्साव मना रही है जो कल दिना 11-8-17-8-22 को एक सांस्कृति कार्यक्रम के साथ समापन किया जाएगा राजस्तान के जालोर में 9 साल के बालक की मौत को लेकर देश भर में आक्रोश व्यापते हैं वहीं विजनौर में भी दलिस समाच के लोगों ने केंडल मार्च निकालकर मृतक बालक को शद्धांजली दी साथी आरोपी शिक्षक को सक्त सजा देने की मांग को ले अक्रमाइग आपने नाम है तो एक टीचर है उसके श्कूल सिके टीचर टे तो उन्हों ने इसकी पिटाई करीब पानी पीने के अपर मात्र जो गड़ा होता है उसमें से पानी पीने के मास्ट उसे ऐसी सजा मिलियों है कि उसकी हथ्या गर दिय उसे इतना मारा के उसकी दि यूपी के बस्ती में नवसरजित नगर पंचायत श्रीपालपूर का नाम बदलने को लेकर इस्थानिये लोगों ने जिलाधिकारी को सीम योगी के नाम ग्यापन बेजा हैं आपको बता दे कि श्रीपालपूर को और आसपास की गाउं को नगर पंचायत का दर्जा दिये जाने के बाद नाम बदलने की मांग को लेकर अत्रिक्त उप जिलाधिकारी गुलाब चंद से मुलाकात कर मुख्यमंत्री को ग्यापन भीजा गया है इस ग्यापन में श्रीपालपूर नगर पंचायत का नाम बदल कर सुतंता सेनानी विजेपाल सिंग के नाम पर रखने की मांग की गई है नगर पंचायत के गठन हुआ है इसे लोगों में हर्स है लेकिन हम लोग की मांग यह है कि जो है सुतंता संग्राम सेनानी विजेपाल सिंग के नाम पर इसका नाम रखा जाए नगर पंचायत बन रहा है स्रीपाल पूर के नाम से तो हमारे गाओं के एक थे बहुत पहले सुतंता संग्राम सेनानी तो हम लोग चाहते हैं कि उनके नाम से नाम रखा जाए उनका नाम बिजेपाल सिंग का इसलिए हम लोग सोच चाह रहे हैं कि बिजे नगर के नाम से ब उत्तर प्रदेश के वारी असी में लगबग दो सप्ता से सिस्थिर पड़े गगा के पानी में फिर उफान आ गया है गगा का जलिसतर काफी तीजी से बढ़ने लगा है बढ़ी बढ़ी जल इस्तर को देखते हुए गंगा आरती का इस्थान फिर बदला गया है इधर मणी कर्णी का घाट और हरीश्चंद का शब दहाय इस्थल फिर बदल गया है कि एवन उत्तर प्रदेश में फिलाल इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहें एवन टी